वांडा अमेरिका जारवेज की पावर लेने के लिए कमरताज आती है, लेकिन डॉक्टर स्ट्रेंज, वोंग और उनके साथी उसकी सुरक्षा करते हैं। इससे वांडा गुस्सा हो जाती है और वो उन पर हमला करती है। वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है, क्योंकि वे सब मिलकर भी वांडा को रोक नहीं पा रहे थे। फिर वांडा अमेरिका जारवेज की पावर लेने के लिए आगे बढ़ती है। इससे पहले कि वह जारवेज की पावर ले पाती, वह बहुत ज़्यादा डर जाती है, जिसकी वजह से एक और पोर्टल खुल जाता है। अमेरिका जारवेज के साथ डॉक्टर स्ट्रेंज भी उसके साथ मल्टीवर्स से गुजरते हुए दूसरे ब्रह्मांड में पहुंच जाते हैं। जहां पर वह दोनों पहुंचते हैं वह अर्थ 813 था। डॉक्टर स्ट्रेंज जारवेज से कहता है कि मुझे वापस जाना होगा, क्योंकि वोंग स्कारलेट विच का सामना अकेला नहीं कर पाएगा। इस पर जारवेज कहती है, इस पावर पर मेरा कोई नियंत्रण नहीं है। अमेरिका जारवेज कहती है कि मैं बहुत सारे ब्रह्मांड में घूम चुकी हूँ और अधिकतर ब्रह्मांड में खाना फ्री होता है, पता नहीं आप लोग पैसा क्यों देते हैं। तब सेल्समैन डॉक्टर स्ट्रेंज से पैसे के लिए कहता है। वह डॉक्टर स्ट्रेंज से बदतमीजी करता है। इस पर डॉक्टर स्ट्रेंज उस सेल्समैन पर एक मैजिक करता है, जिससे वह खुद को ही थप्पड़ मारने लगता है। अचानक डॉक्टर स्ट्रेंज को याद आता है कि यदि डिफेंडर डॉक्टर स्ट्रेंज के पास यदि द बुक ऑफ विशांति तक पहुंचने का रास्ता था, तो इस यूनिवर्स के डॉक्टर स्ट्रेंज के पास भी द बुक ऑफ विशांति तक पहुंचने का रास्ता जरूर होगा। तब वे दोनों अर्थ 813 के डॉक्टर स्ट्रेंज से मिलने जाते हैं। जाते वक्त पता चलता है कि डॉक्टर स्ट्रेंज मर चुके हैं और यहाँ के कमरताज के रक्षक मॉर्डो हैं। और डॉक्टर स्ट्रेंज सोचता है कि पिछली दुनिया में मॉर्डो उसका दुश्मन था, यहाँ भी होगा, पर यहाँ पर दोस्त होता है और उससे पूछता है कि मैं आपकी कैसी सेवा कर सकता हूँ, और उससे बताता है कि स्कारलेट विच उसके पीछे है जो अमेरिका जारवेज की पावर लेना चाहती है, जिससे वह मल्टीवर्स में घूमकर वहाँ जा सके जहाँ उनके बच्चे थे। लेकिन मॉर्डो उसका दुश्मन होता है और वो उन दोनों के चाय में नशे की दवा मिलाकर बेहोश कर देता है। बाद में उसे इल्यूमिनाटी के सामने पेश किया जाता है, जो एक सीक्रेट सोसाइटी का ग्रुप था जिसमें पांच मेंबर थे। पहला member Captain Marvels, Reed Richard, Black Bolt, Charles Xavier और आखिरी में कैप्टन अमेरिका। ये लोग कहते हैं कि तुम्हारी असल मुसीबत स्कारलेट विच नहीं, तुम खुद हो। इस पर स्ट्रेंज कहते हैं कि मैं आप लोगों की समस्या का कारण कैसे हो सकता हूँ। तब वे लोग बताते हैं कि यहाँ के डॉक्टर स्ट्रेंज के पास भी डार्कहोल्ड की पुस्तक लग गई थी और वह स्वप्न यात्रा करने लगा था, जिसका बहुत बुरा परिणाम हुआ और एक ऐसी पुस्तक वांडा के पास लग गई है जो मल्टीवर्स में वहाँ जाना चाहती है जहाँ उनके बच्चे हैं। पर एक समस्या थी कि उस यूनिवर्स के वांडा का क्या होगा। दूसरी तरफ वांडा डार्कहोल्ड का यूज करके वो अर्थ 813 के वांडा और उनके बच्चों को देखती है। तभी वोंग का एक साथी उन पर हमला कर डार्कहोल्ड की पुस्तक को नष्ट कर देती है।
वोंडा यह देखकर क्रोधित हो जाती है और वो गुस्से में आकर उसे मार देती है। वोंडा का अगला शिकार वोंग होता है, क्योंकि डार्कहोल्ड नष्ट हो चुका था और अर्थ 813 के वोंडा और उनके फैमिली से उसका संपर्क टूट गया था। इस वजह से वोंग के साथियों को कष्ट पहुंचाती है और कहती है कि इन मंत्रों के बारे में बताओ, क्योंकि वोंग सॉर्सरर सुप्रीम होता है तो शायद उसे उन मंत्रों के बारे में पता होगा। वोंग कहता है कि मैं इन मंत्रों के बारे में ज़्यादा नहीं जानता, पर यह मंत्र एक पहाड़ पर लिखी हुई है और वहीं से डार्क होल्ड में लिखी गई थी। तब वोंडा वोंग को चलने के लिए कहती है। डार्क होल्ड की सहायता से वोंडा अर्थ 813 के वोंडा से जुड़ती है। अब वोंडा अमेरिका जारवेज को ख़त्म करने और उसकी पावर लेने के लिए जाती है। वहाँ पर वोंडा का सामना इल्यूमिनाटी के सदस्य से होती है। यहाँ पर एक अच्छी फाइट देखने को मिलती है। वोंडा बहुत पावरफुल होती है, वो उन सबको ख़त्म कर देती है। यहाँ पर चार्ल्स जेवियर का ध्यान रखने के लिए क्रिस्टीन होती है। क्रिस्टीन, अमेरिका जारवेज और डॉक्टर स्ट्रेंज वोंडा का ध्यान भटकाते हुए वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन वोंडा सभी दरवाज़ों को तोड़ते हुए वहाँ तक पहुँच जाती है और तब वोंडा अमेरिका जारवेज को पकड़ लेती है और डॉक्टर स्ट्रेंज और क्रिस्टीन को अमेरिका जारवेज की सहायता से दूसरे यूनिवर्स में भेज देती है।